स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Cell Suspension Culture के बारे में। सबसे पहले अगर हम बात करें कि ये क्या है, तो ये टिश्यू कल्चर की एक टाइप है। यहाँ पे जो हमारे सामने डायग्राम है इसमें टिश्यू कल्चर की टेक्निक दिखाई गई है। अब टिश्यू कल्चर की टेक्निक यहाँ पे ये जो दिखाई गई है ये प्लांट्स की दिखाई गई है, क्योंकि प्लांट्स जो हैं वो भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है। और टिश्यू कल्चर की टेक्निक में हम क्या करते हैं कि हम लिविंग ऑर्गेनिज्म लेते हैं और उनका कोई ना कोई हिस्सा, कोई ना कोई पार्ट इसको सेपरेट करते हैं और जो पार्ट हमने सेपरेट किया होता है उससे हम पूरा एक लिविंग ऑर्गेनिज्म बनाते हैं। यहाँ पे हम क्योंकि प्लांट्स जो हैं वो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, उनका कोई ना कोई पार्ट ले रहे होते हैं, तो जब हम उनका कोई ना कोई पार्ट लेते हैं तो उसके अंदर क्या चीज़ मौजूद होते हैं, उनके अंदर सेल्स मौजूद होते हैं, क्योंकि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं वो सेल्स से मिलकर बने हुए हैं। इसलिए यहाँ पे हम लिखते हैं कि हमने Cell Suspension Culture बनाया, क्योंकि जो भी हम पार्ट लेंगे उसके अंदर सेल होगा और बाद में उस सेल से हम एक सोल्यूशन बना लेंगे जो कि बिल्कुल होमोजीनियस होगा, एक जैसा होगा, तो उसके ज़रिए हम एक प्लांट डेवलप करेंगे और उसे कहते हैं Cell Suspension Culture. अब अगर हम बात करें कि इसमें होता क्या है, तो जो पार्ट हम लिविंग ऑर्गेनिज्म का सेपरेट करते हैं जिससे बाद में हम पूरा प्लांट बनाते हैं, उसे टिश्यू कल्चरिंग की टेक्निक में कहा जाता है एक्स प्लांट। और एक्स प्लांट जो है, अगर हम उसकी बात करें कि वो क्या होता है, तो सेल सस्पेंशन कल्चरिंग में कोई भी हिस्सा हो सकता है, यानी कि प्लांट का कोई भी आप पार्ट ले लें तो उसे हम एक्स प्लांट के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं Cell Suspension Culture में। यानी कि अगर हम प्लांट्स के उसके उनका अगर हम लीफ ले रहे हैं, लीफ का कोई पार्ट ले रहे हैं या स्टेम का कोई पार्ट ले रहे हैं या उसके फ्लावर का कोई पार्ट ले रहे हैं, तो वो क्या है, वो प्लांट का हिस्सा है और उससे हम क्या कर सकते हैं, उससे हम Cell Suspension Culture कर सकते हैं। अब Cell Suspension Culture जो है इसमें होता क्या है, इसकी टेक्निक्स जो हैं वो हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। लेकिन सबसे पहले जो भी हम पार्ट लेते हैं, जो भी हम एक्स प्लांट लेते हैं, उसको क्या किया जाता है, उसको एक मीडियम के ऊपर रखा जाता है। यहाँ पे ये जो हम अपने सामने डायग्राम देख रहे हैं, ये वाली, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो प्लांट है छोटा सा एक बन रहा है, न्यू प्लांट बन रहा है, इसके नीचे आप देखें तो एक सॉलिडिफाई हुई हुई चीज़ मौजूद है। ये क्या है, ये मीडियम है और इसके अंदर क्या चीज़ मौजूद होती है, इसके अंदर वाटर मौजूद होता है और न्यूट्रिएंट्स मौजूद होते हैं। क्योंकि वाटर और न्यूट्रिएंट्स जो हैं, जो भी नया प्लांट बन रहा होता है उसकी ग्रोथ के लिए उन्हें क्या चीज़ और उसके न्यूट्रिशन के लिए उन्हें क्या चीज़ चाहिए होती है, उन्हें चाहिए होते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के न्यूट्रिएंट्स, और वो न्यूट्रिएंट्स इस मीडियम के अंदर मौजूद होते हैं। अब जब यहाँ पे हम एक्स प्लांट रख लेते हैं तो क्या होता है कि जो भी हमारा एक्स प्लांट है, यानी कि जो भी पार्ट है प्लांट का, उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर सेल डिवीजन स्टार्ट हो जाती है। यानी कि उसके अंदर क्योंकि सेल्स हैं और सेल के अंदर एक प्रोसेस होता है सेल डिवीजन का, और इस सेल डिवीजन में क्या होता है कि जो एक सेल होता है वो एक से दो होता है और फिर दो से चार होता है, और जब वो एक मैस ऑफ सेल बन जाता है तो हम उसे कहते हैं कि इस ये क्या चीज़ है, ये कैलस डेवलप होना शुरू हो गया है।
अब Cell Suspension Culture में जो कैलस डेवलप होता है, अगर हम उसकी डायग्राम देखें कि वो किस तरीके से होते हैं, तो यहाँ पे ये हमारे सामने एक डायग्राम है। ये जो है, ये जो मैस ऑफ सेल बना है इसे कहा जाता है कैलस। लेकिन ये जो कैलस है यहाँ पे ये जो बनता है और जो Cell Suspension कल्चरिंग में बनता है, वो उसकी एक ख़ास खासियत होती है कि उसमें जो डिवाइडिंग सेल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट नहीं होते, यानी कि बहुत करीब करीब नहीं होते। अगर हम डायग्राम से शो करना चाहें तो हम सिर्फ समझने के लिए यहाँ पे दो किस्म के जो सेल्स हैं उनकी और अरेंजमेंट कैसी होती है वो शो करते हैं कि यहाँ पे पहले आप देखें तो ये जो हम ड्रॉ कर रहे हैं इसमें देख सकते हैं आपके सेल जो हैं वो थोड़े लूजली पैक्ड हैं। इस किस्म की जो अरेंजमेंट होती है जिसमें कैलस इस तरीके से लूजली अरेंज्ड सेल्स इसमें मौजूद होते हैं, इन्हें कहा जाता है कि ये फ्राइबल कैलस है। लेकिन अगर हम बात करें कि ये जो सेल्स हैं डिवाइडिंग, ये काफ़ी एक दूसरे के करीब करीब हों, यानी कि कॉम्पैक्टली अरेंज हों इस तरीके से, तो हम इन्हें कहेंगे कि ये कॉम्पैक्ट कैलस है। लेकिन सेल सस्पेंशन जब कल्चरिंग हम करते हैं तो उसमें हमें इस तरीके से जो लूजली अरेंज्ड सेल्स हैं कैलस के अंदर वो चाहिए होते हैं और इस किस्म का कैलस बनता है। और इस ये जो कैलस होता है ये बाद में ये जो है ये किस चीज़ पे मौजूद होता है, ये एक मीडियम के ऊपर मौजूद होता है। अब जब ये इस तरीके से लूज हमारे पास सेल्स आ जाते हैं तो हम क्या की जाती है, फिर इसके अंदर एजिटेशन की जाती है। और इसमें होता क्या है कि इसमें जो सेल्स होते हैं, जो एग्रीगेशन ऑफ सेल्स है, इसको हम क्या करते हैं, इसको तोड़ देते हैं। यानी कि यहाँ पे ये जो सेल्स हैं जो लूजली अरेंज हैं, ऑलरेडी वो काफ़ी लूजली अरेंज है, लेकिन इनको हम और थोड़ा सा ब्रेक डाउन करके इनको हम क्या कहते हैं कि छोटे छोटे हम क्लम्प्स ऑफ सेल बना देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इकट्ठे हैं, लेकिन जब हम यहाँ पे क्लम्प्स ऑफ सेल बनाएंगे तो ये इस तरीके से थोड़ा सा हिस्सा यहाँ पे होगा, फिर कुछ हिस्सा यहाँ पे होगा, तो इस तरीके से ये जो है अलग हो जाते हैं। और जब ये अलग हो जाते हैं तो हम क्या करते हैं कि अलग होने के बाद हम इनको यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन कर देते हैं इनकी। अब यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन जब हम इनकी करते हैं तो हम क्या, यहाँ पे आप इस डायग्राम में देखें तो ये इन्होंने यहाँ पे इस कैलस की यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन कर दी है। और ये जो यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन है ये क्या चीज़ बन गई है, ये सस्पेंशन बन गई है, क्योंकि ये होमोजीनियस सा एक मिक्सचर बन गया है। और ये जो सस्पेंशन है क्योंकि ये इसके अंदर सेल्स मौजूद हैं तो इसे हम कहते हैं कि ये सेल सस्पेंशन बन गया है। अब ये जो सेल सस्पेंशन है इसकी अगर हम इम्पोर्टेंस की बात करें कि हम सेल सस्पेंशन जो है वो करते क्यों हैं, तो सेल सस्पेंशन की जो सबसे ज़्यादा प्राइम इम्पॉर्टेंस है वो यही है कि हम बहुत सारी जो ड्रग्स हैं जो हम प्लांट के मुख्तलिफ हिस्सों से लेते हैं, कभी हम उनके लीफ से ले रहे होते हैं, कभी हम उसके तने से यानी कि उसकी स्टेम से ले रहे होते हैं, कभी हम उसकी रूट से वो ड्रग ले रहे होते हैं। तो जब हम उसी हिस्से को लेते हैं और उसका हम सेल सस्पेंशन बनाते हैं तो इसके अंदर भी उसी हिस्से के सेल्स मौजूद हैं और वही चीज़ें जो हैं वो इस सेल सस्पेंशन से भी हम ले सकते हैं। इसका मतलब है कि सेल सस्पेंशन से हम वही केमिकल्स या वही ड्रग्स ले सकते हैं जो कि पूरे एक इंटायर प्लांट के अंदर मौजूद हैं।
अब अगर हम एग्जांपल्स लें कि ऐसी कौन सी ड्रग्स हैं या ऐसी कौन सी जो है केमिकल्स हैं जो हम इस्तेमाल करते हैं सेल सस्पेंशन के कल्चर के ज़रिए, तो एक प्लांट है जिसे कहा जाता है, जिसका अगर हम नेम देखें तो उसका साइंटिफिक नेम है सिंकोना लेजेरियाना। सिंकोना लेजेरियाना जो है अगर हम इसकी बात करें तो इसको एक ड्रग बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और ये जो ड्रग है अगर हम इसका नाम देखें तो इसे कहा जाता है क्वीनाइन। क्वीनाइन जो है अगर हम इसकी बात करें कि इसको, ये जो ड्रग है इसको किस लिए इस्तेमाल किया जाता है तो मलेरिया की ट्रीटमेंट के लिए ये इस्तेमाल की जाती है मेडिकेशन के तौर पे। और ये जो ड्रग है ये हम Cell Suspension Culture के ज़रिए भी ले सकते हैं, यानी कि यही प्लांट इसका हिस्सा लें और उसमें सेल सस्पेंशन अगर हम उसका बनाएं तो उससे हम ये जो ड्रग है ये हासिल कर सकते हैं। इसी तरीके से एक और जो ड्रग है वो भी हम सेल सस्पेंशन के ज़रिए हासिल कर सकते हैं और उसमें जो प्लांट इस्तेमाल होता है वो है डिजिटैलिस लेंटाना। डिजिटैलिस लेंटाना जो है इस प्लांट से हमें जो एक चीज़ ड्रग या केमिकल हासिल होता है वो है डिजिटॉक्सिन। और जब हम डिजिटैलिस लेंटाना का सेल सस्पेंशन बनाते हैं इस तरीके से तो इसके सेल सस्पेंशन से भी हम डिजिटॉक्सिन हासिल कर सकते हैं। और ये जो डिजिटॉक्सिन है इसकी अगर हम बात करें कि ये किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होती है ये ड्रग, तो बहुत सारी हार्ट की जो कंडीशंस हैं, यानी कि नॉर्मली जब हार्ट के नॉर्मल जब हार्ट फंक्शन कर रहा होता है तब तो हमें ड्रग की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन अगर हार्ट की फंक्शनिंग कुछ ख़राब हो जाए, उनकी आर्टरीज़ में या कुछ ब्लॉकेज आ जाए, तो उसके लिए हम एक ड्रग इस्तेमाल करते हैं डिजिटॉक्सिन। यानी कि हार्ट की कोई भी एबनॉर्मल कंडीशन हो तो उसके लिए जो है डॉक्टर जो है वो डिजिटॉक्सिन रिकमेंड करते हैं, जो एक ड्रग है। और ये ड्रग भी हम इस प्लांट के डिजिटैलिस लेंटाना के सेल सस्पेंशन के ज़रिए हासिल कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज हमने पढ़ा है Cell Suspension Culture के बारे में कि किस तरीके से हम सस्पेंशन बनाते हैं सोल्यूशन की फॉर्म में मुख्तलिफ़ किस्म के प्लांट्स के सेल को लेकर, और उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं मुख्तलिफ़ किस्म की मेडिकेशन में ड्रग्स के तौर पे।